Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको ये फ्लावर बनाना सिखाऊँगी। बहुत ही इजी पैटर्न है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए, इसके लिए हम सबसे पहले चेन्स बना लेंगे और चेन्स हम टू के मल्टीप्लाई ही बनाएँगे। तो जितना बड़ा आपको फ्लावर बनाना है, आप कितना भी बड़ा बना सकते हैं। छोटा बनाना है तो छोटी चेन्स की लंबाई रखें और अगर बड़ा बनाना है तो बड़ी चेन्स बना लें। तो इस तरीके से हम पहले एक रो बनाएँगे जिसमें चेन्स बनाएँगे। तो मैं बना लेती हूँ। ये देखिए, फिफ्टी चेन्स बना ली है मैंने और ये जो क्रोशिया मैंने three point five zero M M का लिया है। अगर आपको छोटा फ्लावर बनाना है तो आप पतले क्रोशिया से भी बना सकते हैं। अब इसके बाद मैं टू चेन्स बनाऊँगी, वन टू, और हम यहाँ से काउंट करेंगे वन टू थ्री और फोर्थ वाले में वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये जो रो है, हमें हर एक स्टिच में वन वन डबल क्रोशिया बनाना है। तो इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से लास्ट तक बना लेंगे। ये देखिए ये देखिए मैंने वन डबल क्रोशिया की रो लास्ट तक बना ली है। अब देखिए हम क्या करेंगे, चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, और इस तरफ पलट लेंगे और एक स्टिच छोड़ेंगे और दूसरे वाले में सिंगल स्टिच बनाएँगे। देखिए इस तरीके से चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, एक स्टिच छोड़ेंगे और दूसरे वाले में सिंगल स्टिच बनाएँगे। तो ये हमें लास्ट तक बनाना है। वन टू थ्री, एक स्टिच छोड़ेंगे, दूसरे वाले में सिंगल स्टिच बनाएँगे। तो इस रो को भी मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने इस रो को भी लास्ट तक बना लिया है कि अब इस तरफ पलटेंगे और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम स्लिप स्टिच बनाएँगे इस तरीके से। अब यहाँ से हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखिए इस स्पेस में फाइव डबल क्रोशिया बनाएँगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। अब ये देखिए यहाँ पे हमने जो सिंगल स्टिच बनाए थे, यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। ये देखिए इसको इस तरीके से निकाल देंगे। ये देखिए वापस हम ये दूसरा स्पेस है, यहाँ पे भी फाइव डबल क्रोशिया बनाएँगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव और ये जो हमने सिंगल स्टिच बनाया था, यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। स्लिप स्टिच, ये देखिए इस तरीके से। और फिर वापस से यहाँ फाइव डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसी तरीके से हमें लास्ट तक बनाना है। तो इतना मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको लास्ट तक बना लिया है और ये देखिए फाइव डबल क्रोशिया मैंने इसमें बनाए हैं और यहीं पे हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, ये जो धागा है इसको थोड़ा लंबा रख के यहाँ से हम इस धागे को काट देंगे और ये धागे को हम इस तरफ़ खींच लेंगे। देखिए अब क्या करेंगे, ये देखिए जो हमने बनाया है फ्लावर, ये देखिए इसको अब इस तरीके से राउंड राउंड करते चले जाएँगे। देखिए अब इसको यहाँ पे हम ये जो हमने एक्स्ट्रा धागा लिया था उससे हम यहाँ पे सिल देंगे। तो ये देखिए बन के हमारा फ्लावर तैयार हो गया। ये थोड़ा छोटा है, ये देखिए ये थोड़ा बड़ा है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप बच्चों की फ्रॉक पे, हेड बैंड पे, किसी पे भी लगा सकते हैं, कोई शॉल पे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.